ये बेचारा अपना होम गार्ड के जवान में ड्यूटी करके अपने सैलरी के पैसा से अपनी बीवी को बीपीएससी पास करवाता है और वो जब बीपीएससी पास करके टीचर बन जाती है तो इनका ऐसा हाल करता है। अनिल जी, आपकी शादी कब हुई थी?
सर मेरा शादी पाँच जून छठा महीना दो हज़ार तेईस को हुए थे।
आपका शादी जो है वो लव मैरिज हुआ था कि अरेंज मैरिज हुआ था?
पहले तो हम दोनों के बीच लव मैरिज ही चल रहे थे। जब हम जॉब में थे तो मेरा ससुर जिस टाइम हमको जानकारी दिए तो उनका बड़ी बहन कल्पना हमको नंबर दिए थे। इससे पहले लव बात कर लीजिए आप कीजिए। हम बोले नहीं नहीं बात करेंगे। तब पर भी उनका प्रेशर डालने के बाद हम दोनों में करीब अच्छा से तालमेल चले। तालमेल बातचीत होने के बाद मेरा वाइफ अनुप्रिया हमको मनाती है, आप पापा को बोलिए शादी करने के लिए। तो मेरा ससुर ही बोले से पाँच जून को से है ना, चलिए विवाह भवन में रिंग सेरेमनी कीजिए। फिर कुछ दिन बाद, दो दिन बाद ही कहता है से शादी ही कर लीजिए। क्यों? क्योंकि मेरा वाइफ न तो उस समय नौकरी कर रही थी, न कोई अच्छा सुंदरी पड़ी थी, बस जो था सिंपल था, फिर श्याम ही थे। तो हम तब पर भी उनको हम एक देवी स्वरूप, पत्नी स्वरूप हम मान रहे थे।
लेकिन शादी का कितना दिन बीत जाने के बाद जो है आप लोगों के बीच में जो है रिश्ता में दरार आ गया?
शादी के छः महीना, शादी होने पर छः महीना हम वाइफ हस्बैंड में अच्छा थे, बहुत अच्छा।
छः महीना सब कुछ अच्छा चल रहा था फिर से ये मतलब अचानक ऐसा क्या हुआ, कौन ऐसा मोड़ आया जो जिसके बाद जो है आपकी पत्नी बदल गई?
जी। छः महीना बाद BPSC first premier teacher का फॉर्म निकले, उनको फॉर्म भराए। फॉर्म भरने के बाद वो जब टीचर बन गए उसके बाद दरार आने लगा। बोला तुम होमगार्ड है, तुम बीस हज़ार कमाते हो, हम चालीस हज़ार कमाते हैं, तुम्हारे पास नहीं आए रहेंगे, तुम हमको छोड़ दो, नहीं छोड़ेंगे तो तुम तुमको छुड़ाने के लिए मेरे पास ढेर सा उपाय है, केस कर देंगे। बहुत तरह हमको प्रताड़ित किया। तब पर भी उनको रखने के लिए, मानने के लिए हम सोचे नहीं मेरा धर्म पत्नी है, वो रखेंगे तो उसी को रखेंगे। और आज तक करते करते आज उनका शिकार हो गई। आज यहाँ हम दर्द से थ्री नट के मार से नौ दिन पर यहाँ सदर हॉस्पिटल से घर आए हैं।
नौ दिन से हॉस्पिटल में थे, लेकिन जब आपको पत्नी मना करने लगी कि हम आप आपसे बात नहीं करना चाहते हैं, तो आप क्या किए और क्या बोल के मना की कि आपको कैसे डायरेक्ट में कैसे इग्नोर करने लगी आपसे?
डायरेक्ट में इग्नोर ये लिए करने लगे सर, वो जब ट्रेनिंग में गए, ट्रेनिंग से एनपीएस हनुमान टोला बसाई गांव में ज्वाइनिंग लिए, उसके बाद इनका हम जो होता है हम लोग सिपाही में पंद्रह दिन महीना दिन पर इनसे बात, मतलब यहाँ आने का क्रम में हमको एक दिन बोला ससुराल में भी से जाइए मेरे यहाँ से मत रहिए। वहाँ से जब आने के बाद आए तो कुछ दिन के बाद वो <clears throat> मतभेद हो गया। मोबाइल मेरा ऑफ करने के बाद हम उनसे बोले से क्या हुआ जी, तो बोला तुम मेरा पति नहीं है। यहीं बैठे थे कुर्सी लगा के, एक दिन बारह बजे फ़ोन किया, बोला तुम मेरा पति नहीं, मेरा का बात बुरा नहीं माने। ऐसा करते करते आज चार महीना पाँच महीना से अलग है। अचानक वो हमको बोला तुमको ए, एक जनवरी 2024 को उनको उनसे संपर्क ससुर से किए, से सोचे नया साल है, हो सकता है नया मेरा जीवन घुर जाए, नया अच्छा हो। ससुर को सिर्फ एक हेलो करके पापा प्रणाम किया और काट दिए। उसी क्रम में मेरा वाइफ और मेरा उसका बड़ी बहन कल्पना फ़ोन करता है, अनुप्रिया और कल्पना, तो तुम काहे पापा को फ़ोन किया है, तुमको कहते हैं छोड़ दो, तुम हम पर है ही है वो नो, तो मतलब मेरे मेरे पर वो गलत आरोप लगा के ही आ, आ, बोल रहे थे। तो हम उसको बोले देखिए अनुप्रिया, आप तो हम पर गलत इल्ज़ाम लगा रहे हैं, ऐसा नहीं बात बोलिए।
अच्छा, एक चीज़, ये सब चीज़ जो आपके साथ हुआ है, पत्नी आपके ऊपर आरोप लगा रही है, तो इसके पीछे मतलब किसका हाथ है? मेन रूप से मुख्य वजह क्या है? आपकी पत्नी जो है कहीं और सेटल हो गई है, किसी और से प्यार कर रही है या किसी और से शादी करना चाह रही है, कहीं ऐसा तो नहीं है?
बात वही है सर, जब हम दोनों वाइफ हस्बैंड छः महीना रिलेशनशिप अच्छा था, छः महीना बाद bpsc teacher बनने के बाद उनका मन कैसे बदल गया। एक जो शादीशुदा लड़की और एक एक पति को पूजा करते थे, एक पति उनके लिए पूजा करते थे, आज उनको कैसे भूल रहे हैं। उनके बीच में एक जो शादी से एक अनुज झा का नाम लड़का है, घर है उनका बसोना, और अभी पहले पंचवटी में अभी सराही में रह रहे थे, वो मेरा शादी में आके दरार कर दिए। और उनका और दरार करने में मेरा मुख्य हाथ है मेरा ससुर जो उमेश दास है, जिनका पिता का नाम है रामदेव शर्मा, मेरा ददिया ससुर एक प्यून था, अच्छा खासा उसका नाम चल रहा है चपराम कोठी में, चपराम में मटेश्वर धाम में। उन चार भैयारी में तीसरा मेरा ससुर संझला है। आज इनके घर में टीचर है, सब जॉब है, आज उनके घर में इस तरह हो रहा है। हम सबके पास दर ये पैर छू के से पति पत्नी में मतभेद हो रहा है, आप लोग मिलाइए जुलाइए, ऐसा नहीं होना चाहिए, हम दोनों के जीवन बर्बाद होगा, आप लोग बोलिए। और लेकिन ये बात मेरा ससुर का फलना क्या करेगा, फलने का बेटी है, उसके पास जाएगा उसी का बेटी है, मेरा बेटी है, जो हम करेंगे वही बोले तुमको नहीं अनुप्रिया में। मेरा साला हमको पटना जाते थे जब शराब लेके तब धमकी देता था।